हेलो फ्रेंड्स स्वागा था आपका अपने चैनल मोई सिंग रूहल पे तो दोस्तो आज की वीडियो में हम जो टोपिक डिस्क्स करेंगे वो ये है कि अगर कोई भी परसन ड्रंक अंड ड्राइविंग में पकड़ा जाता है तो उस केस में उस पे क्या फाइन होगा और उस क केस में क्या उस पे पुनिश्मेंट हो सकती है आज की वीडियो में हम ये टोपिक डिस्क्स करेंगे तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं और डिस्क्स कर लेते इस टोपिक को तो दोस्तो अगर कोई भी परसन ड्रेंक अंड ड्राइविंग में पकड़ा जाता है माल लीजिए उसने ड्रिंक कर ली है और उसके बाद अगर वो ड्राइविंग करता है और वो अगर पकड़ा जाता है तो जो उसका फर्स्ट टाइम का फाइन होगा वो भी कोट के दौर बार डिल किया जाता है और जो सबसेक्वेंटली अगर वो एक बार पकड़े जाने के बाद मी नहीं मानता है और सबसेक्वेंटली अगर वो पकड़ा जाता है तो भी जो उसकी डिलिंग होती है वो कोट के दौरा ही डिलिंग होती है उसका जो लाइसेंस है वो भी कि जो डुरन्क एंडड़ॉइंड बिलकल ना करें क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा चांशिश बढ़ जाते हैं कि आपने विकल का डेमेज भी हो सकती है। और जो दूसरा है जान का भी खत्रा होता है और जो तीसरा किसी और के विकल को भी डैमेज हो सकता है या किसी और परसन को भी इंजरी हो सकती है और ये एक serious offense है इसको court जो है वो serious trick के से deal करती है तो इसमें license तक suspend हो जाता है तो दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगिया है तो like कीजिए, share कीजिए और अगर आपने चैनल अब तक subscribe ने किया तो चैनल को भी subscribe कर लेजिए ऐसी ऐसी वीडियो इस चैनल पर upload होती रहती है Thank you so much